हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका study service online coaching academy में। आज के डेली अपडेट जो है देखने जा रहे हैं हम। डेली हम जो है अपनी जो भी हमारी न्यू नोटिफिकेशंस होती है हिमाचल प्रदेश में, उन सभी को जो है हम कवर करते हैं। चलिए तो आज की देखते हैं कि आज कौन सी नई नोटिफिकेशंस जो है हिमाचल प्रदेश के द्वारा जारी की गई है। तो सबसे पहले डीएलएड के लिए जो सीट्स हैं 2450 सीटों के लिए काउंसलिंग होने वाली है 16 तारीख से। तो अगर आपने भी हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के लिए जो है टू ईयर डिप्लोमा जो आपका होता है, अगर वो आपने ENTRANCE उसके लिए दे रखा था डीएलएड के लिए, तो उसके लिए सिक्सटीन से यानी कि 16 तारीख से 16 अगस्त से जो है आपकी होने वाली है 31 अगस्त तक जो है लगातार आपकी क्या चलती रहेगी, काउंसलिंग चलती रहेगी। तो आप जो है इसे एक बार पूरा डिटेल में देखें, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसमें पार्टिसिपेट वही कर सकेगा जिसके 45 से लेकर के 95, 95, आ, जो है मतलब यानी कि 95 का यहाँ पे बता रखा कि 95 में से 45 एटलीस्ट नंबर आए हो, जिसके 45 नंबर से ऊपर है वो सब इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि शर्तों के अनुसार ही घोषित होगा पोस्ट कोड 903 और 939 का रिजल्ट। तो रिजल्ट की बात की गई, काफी बच्चे इसका जो है रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। तो इन्होंने कहा कि जो जो आपको टर्म एंड कंडीशंस बताई गई है, राज्य चयन आयोग जो है जो 361 जो पोस्ट है उस पे परिणाम यानी कि रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर करेगा, जल्दी ही करेगा। और बच्चे जो है बहुत सारे इंतजार कर रहे हैं 980 पोस्ट कोड के लिए भी। तो जो भी जिनका भी ये 309 और 939 कोड है जेआईटी का जिन्होंने पेपर दिया था, तो उनका जो है रिजल्ट जल्दी ही घोषित किया जाएगा, ऐसा इनके द्वारा बताया गया। तो इसका मतलब है कि रिजल्ट जो है वो आने ही वाला है, तो राहत की खबर है। फिर हम देखते हैं कि टॉप 100 में से हिमाचल प्रदेश के सिर्फ दो ही ऐसे इंस्टीट्यूट हैं, दो ही ऐसे संस्थान हैं जो हमें देखने को मिले। एक तो आपका आईआईटी मंडी, ये थर्टी थर्ड पोजीशन पर है, और शूलिनी यूनिवर्सिटी ये 70 पोजीशन पे है, यानी कि 70वें स्थान पर रही है। एच बी, एचपीयू की अगर हम बात करें, फिर से इस बार भी इसे जो है हंड-, टॉप 100 में भी रैंक नहीं मिल पाया है। तो हम देखते हैं कि एचपीयू का जो रैंक है वन सिक्सटी नाइन्थ था 2020 में, 2021 में 200 की लिस्ट से भी बाहर हो गया था। 2022 में देखें तो इसे जो है ए ग्रेड पाने के लिए सफल रहा था, लेकिन इस बार भी टॉप 100 में अपनी जगह नहीं बना पाया है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, अ, तो आपको याद रखना, एक आई I T मंडी और दूसरा यूनिवर्सिटी आपकी शूलिनी वाली। तो कौन कौन सी पोजीशन पे है, एक नंबर का आपका क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट है कि जेवीटी वाले जो जिनको अपॉइंट किया गया है, अपॉइंट कहा गया है कि अपॉइंटमेंट से पहले वेरिफिकेशन होगा, है ना, कि जो बैच वाइज अपॉइंटमेंट आपकी हो रही थी उसको देने से पहले क्या कहा गया कि वेरिफिकेशन जो है वो होगी कि जो भी जो है शिक्षक जो है एक ही शिक्षक की डबल नियुक्ति का भी आंकलन किया जाएगा। प्रदेश भरे में जे, जेवीटी के एक हजार एक सौ इकसठ पद जो है वो भरे जाने हैं अभी। तो जिलों से मांगा खाली पदों का ब्यौरा। अब देखो एक चीज और भी है यहाँ पे देखने वाली, जो भी तैयारी कर रहे हैं, चाहे जेवीटी की कर रहे हो चाहे टीजीटी की कर रहे हो, उनके लिए ये खास बात ये भी है कि अगर बैच वाइज हो जाएगी तो उसके बाद सिर्फ अब हमारा कमीशन ही बचा है आने को। चाहे फिर आप TGT commission की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप एलटी कमीशन की तैयारी कर रहे हो, आप शास्त्री कमीशन की तैयारी कर रहे हो या फिर जेवीटी कमीशन की तैयारी कर रहे हो, तो अपनी तैयारी को जो है ना वो और डबल कर दो, क्योंकि कभी भी नोटिफिकेशन आपको आ सकती है। चलिए, तो फिलहाल के लिए आज के लिए जो है ये सब चीजें जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थी आज की नोटिफिकेशंस के अंदर। तो I hope कि आपको जब मेरी इस तरह की डेली नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेगी तो आप भी मेरे से कनेक्टेड भी रहेंगे और साथ ही साथ में आपको सारी अपडेट लगती रहेगी कि क्या हो रहा है एजुकेशन के अंदर। तो डेली जो है मेरे साथ कनेक्टेड रहिए और आपको डेली के डेली जो है मैं आपको न्यू नोटिफिकेशन जो भी रहेगी वो सारी आप तक पहुंचाऊँगी। लेकिन उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बेल आइकन को प्रेस करना होगा, तभी मेरी सारी की सारी नोटिफिकेशन जो है आपको डेली जो है एट थर्टी पे मिलती रहेगी। Thank you so much, मिलेंगे नेक्स्ट नोटिफिकेशंस में। इसके अलावा बहुत सारे हमने डेमो जो है मैंने पिछले कल अपलोड किए थे, क्योंकि बच्चे कह रहे हैं कि ऐप से अच्छा है कि आप इसमें ही डाल दो डेमो, तो मैंने यूट्यूब में ही आपको डेमो क्लास, डेमो तो क्या ही है, वो ये है कि मतलब जो क्लास रनिंग होती है वो ही क्लास उठा करके मैंने डाल दी है, तो आप देख सकते हैं वहां पे। और अगर आप चाहते हैं कि online coaching करना, घर बैठे तैयारी करना, तो study service के साथ जो है आप जुड़ सकते हैं। Thank you so much, मिलेंगे।